स्वागत, अभिनंदन, आभार आप सभी मित्रों का इस चैनल। दोस्तों, वर्ष 2020 की पहली अमावस्या 24 जनवरी को मौनी अमावस्या मनाया जाएगा। हिंदू धर्म ग्रंथ में माघ माह के महीने को बहुत ही पवित्र माना जाता है और बताया जाता है कि इस दिन से ही द्वापर युग का आरंभ हुआ था और इसी महीने में अमावस्या के दिन का विशेष महत्व है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान कर श्रद्धालु पुण्य को प्राप्त करते हैं, परंतु दौड़ भाग की ज़िंदगी में कई बार हम पवित्र नदियों में स्नान करने नहीं जा पाते हैं। ऐसे परिस्थिति में मौनी अमावस्या को मौन रहकर आपको स्नान करना है अपने घर में। हिंदू धर्म ग्रंथों में माघ माह बहुत ही पवित्र माना जाता है। इस दिन मौन रहकर स्नान करना होता है तो आपको विशेष पुण्य की प्राप्ति मिलती है। परंतु अमावस्या के दिन अपने घर से नकारात्मक ऊर्जाओं को कोसों कोस दूर भगाने के लिए, सकारात्मक ऊर्जाओं का वातावरण का माहौल बनाने के लिए आपको कुछ आसान उपाय करने चाहिए। वैसे मौनी अमावस्या में मौन व्रत का विशेष महत्व है, परंतु आज मैं इसी से जुड़े कुछ खास उपाय बताने जा रहा हूँ, जिससे कि मौनी अमावस्या का तो फल आपको प्राप्त होगा ही होगा, परंतु इसके साथ साथ प्रभु का भी आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको सायं समय से पहले एक पीपल के पत्ते पर अपनी मनोकामनाओं को लिखना है और उसे मोड़कर किसी शहद की डब्बी में रखकर अपने घर के उत्तर दिशा में रख ले। दोस्तों, कहा जाता है इससे आपके घर में धन की वृद्धि होती है, अपार संपत्ति मिलती है, आपको घर में खुशी का माहौल बनता है और आपको कई ज़्यादा लाभ देखने को मिलता है। दोस्तों, इसके साथ साथ यदि परिवार में किसी प्रकार की बीमारियों से ग्रसित पारिवारिक हैं तो उसे भी इससे मुक्ति मिल जाती है। तो दोस्तों, इस उपाय को अवश्य करें, आपको लाभ अवश्य होगा और इस खास जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। धन्यवाद।